Hello guys, welcome to my YouTube channel delightful learning. Hi दोस्तों, इसके प्रीवियस वीडियो में हम 10 शब्द डिस्कस कर चुके हैं एंटोनिम का, 10 वर्ड्स जो कि हमारे एग्ज़ाम में आए हुए हैं और हमारे एग्ज़ाम के लिए भी बहुत इंपॉर्टेंट हैं। आज हम इलेवेंथ वर्ड से स्टार्ट करेंगे। फ़र्स्ट ऑफ ऑल आप लोग को हैप्पी नवरात्रि। आज एक्सपेक्टेशन यही है कि आप लोग व्रत होंगे, मैं भी हूँ। तो चलिए थोड़ा पढ़ लिया जाता है। कल संडे था इसलिए सेशन नहीं लिए थे। तो इलेवन चलिए स्टार्ट करते हैं। Identify the antonym of word uncouth. Uncouth word का एंटोनिम क्या है? क्लमसी, कल्टिवेटेड, यूथ, अनकवर्ड। तो क्या है हमारा करेक्ट आंसर है B, cultivated. Uncouth, uncouth means क्या होता है? तो the word uncouth means of a person or their behaviour rude or socially unacceptable. मतलब एक व्यक्ति का उस या फिर उसका बिहेवियर वो सोशली क्या हो, अस्वीकृत हो या फिर रूड हो, उसको हम अनकाउथ कहते हैं। अनकाउथ का सिनोनिम काउथ है, कल्टिवेटेड है, पॉलिश्ड है। मतलब जिसका बिहेवियर अच्छा हो या फिर वो व्यक्ति अच्छा हो, सोशली एक्सेप्टेबल हो, तो उसको हम काउथ, कल्टिवेटेड, पॉलिश कहते हैं। और अनकाउथ का सिनोनिम क्या है? बोरिस, कर्लिस, क्लास, क्लासलेस। और मीनिंग क्या है अदर वर्ड्स का जो दिए गए हैं? तो क्लमसी मीन्स होता है पीपल एंड एनिमल्स जो कि मूव करें या कुछ हरकत करें अकवर्ड, अजीबो गरीब तरीके से। और नाउन क्या है? नाउन यूथ का मतलब क्या है? Time of life when a person is young. मतलब एक टाइम जीवन का जबकि व्यक्ति यंग होता है उसको हम यूथ टाइम कहते हैं। और specially the time before a child becomes an adult, और ख़ासकर जब एक बच्चा एडल्ट होने के बीच में जो टाइम होता है उसको हम यूथ कहते हैं। The adjective uncovered means not covered by anything, मतलब अनकवर्ड मतलब जिसको ढका गया ना हो। नेक्स्ट हमारा वर्ड है the opposite of supercilious is. तो सुपरसीलियस का अपोजिट क्या है? एनॉविस है, मीक एंड हम्बल है, एरोगेंट है, सुपरफिशियल है। तो हमारा करेक्ट आंसर है मीक एंड हम्बल है। सुपरसीलियस मीन्स क्या होता है? तो सुपरसीलियस मीन्स होता है behaving as if you are better than other people are arrogant और डिसडेनफुल। मतलब कि तुम ऐसा बिहेव करो कि तुम सबसे बेटर हो, एरोगेंट जैसे घमंडी टाइप का, डिसडेनफुल उसको कहते हैं। अपोजिट क्या है सुपरसीलियस का? तो मीक एंड हम्बल, जो व्यक्ति विनम्र और शांत स्वभाव का होता है तो मीक एंड हम्बल हो गया। और the meaning of other words, जो मीनिंग दिए गए हैं अदर वर्ड्स जैसे स्नॉबिस, स्नॉबिस मीन्स होता है इलिटिस्ट, सुपीरियर या हॉटी टाइप का। और सुपरफिशियल मीन्स होता है आउटर मोस्ट या पेरीफेरल, मतलब कि जैसे होते हैं ना एक सुपरफिशियल नॉलेज है, सुपरफिशियल मतलब कम, अब मतलब कम नॉलेज, इस तरीके से। नेक्स्ट हमारा वर्ड है the opposite of the clandestine. Clandestine का अपोजिट क्या है? जैसे क्लैंडेस्टाइन ओपन है, सीक्रेट है, सुपरस्टिशियस है या सीरियस है। तो हमारा करेक्ट है, ये T G T two two thousand sixteen में पूछा गया क्वेश्चन है। तो हमारा ओपन है, क्लैंडेस्टाइन मीन्स अपोजिट क्या है? ओपन, और उसका सिनोनिम सीक्रेट हम बोल सकते हैं। तो इसका क्या है? क्लैंडेस्टाइन मीन्स होता है done secretly or kept secret, मतलब किसी चीज़ को रहस्यमयी तरीके से या छुपा के रखना। द अपोजिट वर्ड क्लैंडेस्टाइन का ओपन है, और the meaning of other words जैसे superstitious means done secretly of super नहीं, surreptitious means done secretly or quickly, मतलब किसी चीज़ को रहस्यमयी तरीके से जल्दी कर देना। और serious means need to be thought carefully, मतलब किसी बात पे सीरियस होके सोचना। नेक्स्ट हमारा वर्ड है what is the antonym of manly. Manly का एंटोनिम क्या है? फेनिमाइन, फेमिनाइन, ई इफेमिनेट या मैस्कुलाइन या स्ट्रॉन्ग। तो इफेमिनेट है मैनली का अपोजिट, मतलब आंसर बी। तो मैनली मीन्स होता है पुरुषोचित, दिलेर या वीर, और इफे मिनेट मीन्स होता है स्त्रीण या नारी जैसा या स्त्री जैसा। नेक्स्ट हमारा है word what is antonym of consent. Consent का एंटोनिम क्या है? डिसेंट है, डिसेंट है, डिसेंट है, असेंट है। तो क्या है? तो डिसेंट है। कॉन्सेंट मीन्स होता है सहमति। कॉन्सेंट मीन्स क्या होता है? सहमति होता है, इसका वर्ब सहमति या अनुमति। और डिसेंट मीन्स होता है असहमति होना, असहमति व्यक्त करना। और अन्य विलोम शब्द जैसे डिसएग्री, ऑब्जेक्ट, क्विबल, और जो अदर वर्ड्स हैं जैसे डिसेंट मीन्स होता है, डिसेंट मीन्स होता है उतरने की प्रक्रिया या ढलान, और डिसेंट मीन्स होता है उचित, उपयुक्त या फिर शिष्ट, और असेंट मीन्स होता है सहमति, सम्मति, स्वीकृति, सहमति देना, स्वीकृति देना, इस तरीके से। नेक्स्ट वर्ड है हमारा एलिविएशन। एलिविएशन का एंटोनिम क्या है? तो लिसनिंग है, मैग्निफिकेशन है, एग्रीवेशन है, एग्जाजरेशन है। तो एलिविएशन का एंटोनिम है हमारा एग्रावेशन। क्या है? एग्रावेशन। तो एलिविएशन मीन्स होता है आराम या राहत, एग्रावेशन मीन्स होता है परेशानी, क्लेशर, थकाने वाला। और जो अन्य मतलब इसके विलोम हैं किसके? एलिविएशन के, वो एनॉयंस है, वैक्सेशन है, इरिटेशन है, इस तरीके से। डिवेट, नेक्स्ट वर्ड है हमारा deviate is antonym of. Deviate किसका एंटोनिम है? ऑब्लिविएट का है, ब्रेक का है, कॉन्सेंट्रेट का है, फॉलो का है। तो डिवेट का एंटोनिम क्या है? ये 2009 में आया था। तो क्या है? कंसंट्रेट। डिवेट मीन्स होता है डिवेट वर्ड मीन्स होता है उचित व्यवहार से हट जाना और उसी का अपोजिट वर्ड है कंसंट्रेट मीन्स लगे रहना। तो और इसके अलावा है जैसे फोकस करना, डिवेट मीन्स कंसंट्रेशन को हटाना और उसका और भी अदर एंटोनिम है फोकस करना, कन्वर्स या फिर centre. Antonym of zenith, zenith means शीर्ष होता है और एंटोनिम इसका एंटोनिम क्या होगा? नादिर होगा। इंपॉर्टेंट, सबमिट, हेवन, तो नादिर होगा। क्या होगा? नादिर। अब जेनिथ का वर्ड का मतलब मीनिंग क्या है? जैसे शिरोबिंद, पराकाष्ठा, सर्वोच्च शिखर और नादिर मीन्स होता है अधोबिंद, अवनति या निम्नतम स्तर या फिर कहीं कहीं इसका सेंस पाताल से भी लेते हैं। लोएस्ट पॉइंट, बॉटम, बेयर, ये सब क्या है? जेनिथ के अपोजिट है। इंपॉर्टेंट मीन्स महत्वपूर्ण, समिट मीन्स शीर्ष या फिर पराकाष्ठा, सम्मेलन, हेवन मीन्स स्वर्ग। इनइविटेबल, इनइविटेबल 2009 में पूछा गया है, मतलब अनअवॉइडेबल, ईटेबल, अनसर्टेन या फिर मल्टीलेटेड। क्या है? तो अनसर्टेन है। क्या है? अनसर्टेन। इनइविटेबल मीन्स होता है अपरिहार्य, मतलब जिसको टाला ना जा सके, जिससे बचा ना सक जा सके, मतलब अवश्य अवश्य भावी, जिसका होना बहुत ही ज़रूरी है। और उसका है अनसर्टेन, मतलब अपोजिट क्या है? अनसर्टेन, अनिश्चित। और भी हैं जैसे अवॉइडेबल, अल्टरेबल या प्रिवेंटेबल, इस तरीके से। और जो अदर वर्ड्स हमारे उसमें दिए गए हैं ऑप्शंस में, ईटेबल मतलब खाने योग्य, अनअवॉइडेबल मतलब अपरिहार्य, मल्टीलेटेड मतलब विकृत करना। The antonym of advance, advance का एंटोनिम क्या है? फॉलो, सबमिट, डिस्पर्स, रिट्रीट। तो इसका क्या है? डी, रिट्रीट। क्या है? रिट्रीट। इसको भी हम डिटेल में पढ़ लेते हैं। एडवांस मीन्स होता है विकास, उन्नति, उधार, पेशगी, प्रगति, आगे बढ़ना, इस तरीके से। रिट्रीट मीन्स होता है वापस होना, पीछे हटना, शरण लेना, इस तरीके से। और एडवांस का और भी है जैसे withdraw, draw back, pull back, ये एडवांस के एंटोनिम हैं। तो हाय दोस्तों, आज हम अपना सेशन यहीं ख़त्म करते हैं। कल हम इसके आगे का सेशन लेंगे। आपको ज़रूर अगर ये सेशन पसंद आता है तो ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक इसको पहुंचाएं और ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब करें, लाइक बढ़वाएं। Thank you so much.